लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें barkatbutique को और क्लिक करें बेल आइकन पर, ताकि सिलाई से रिलेटेड कोई भी वीडियो आप मिस ना कर सकें।
Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको चौकोर गले में जो हम पट्टी लगाते हैं सूट की, वो पट्टी लगाने का सही तरीका क्या है वो बताने वाली हूँ। तो ये जो हमने पट्टी निकाली है सूट की साइड में से निकाली है, सूट का जो कपड़ा होता है उसकी साइड में कई बार ये पट्टी आती है इस तरह की प्रिंटेड। तो हम ये पट्टी हम पहले काट कर अलग कर लेते हैं और इस तरह से हम इस पट्टी को काटते हैं कि आधा इंच कपड़ा सूट का ही इस पट्टी की तरफ काट लेते हैं। अब हम सबसे पहले सूट के गले की cutting करेंगे, तो उसके लिए हम सूट को उल्टा कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए सूट जो हमारे cutting की हुई है हमने सूट की, इसको हम उल्टा करके रख लेंगे और गले की चौड़ाई लेंगे अपनी इच्छा अनुसार, हम जितनी भी रखना चाहें। तो मैं जो इसमें गले की चौड़ाई तैयार रखना चाहती हूँ, ढाई रखना चाहती हूँ, इसलिए मैं सवा दो ले रही हूँ, क्योंकि मुझे ढाई सिलने के बाद तैयार चाहिए। सवा दो तैयार हमने चौड़ाई ले ली और पाँच इंच मैंने इसकी लंबाई ली है, क्योंकि छोटा ही गला मुझे पहनना है। नीचे से मैंने इसकी दो इंच चौड़ाई ली है गले की। चौकोर गले को हम थोड़ा सा ग्लास के टाइप में काटते हैं, तभी वो परफेक्ट कटता है। ये देखिए इस तरह से हम इसको काट लेते हैं गले को निशान लगाने के बाद। और ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से परफेक्ट हमारा ये गला जो है वो कट चुका है। अब जो ये पट्टी है हमारे पास, हमने इस पट्टी को अभी सिर्फ एक तरफ से काटा है, क्योंकि एक तरफ तो इसमें किनारी ही थी, एक तरफ से हमने इसको काट लिया है। तो अब हम जो किनारी वाला हिस्सा है इधर से भी हम एक्स्ट्रा जो है वो काट कर निकाल देंगे और सिर्फ आधा इंच ही छोड़ेंगे, काट देंगे। ये देखिए ये मैंने दोनों तरफ से बराबर काट लिया है। अब हम इस पट्टी के दोनों तरफ जो आधा आधा इंच का कपड़ा है उसको थोड़ा और पतला कर देंगे काट कर, क्योंकि हमें गले में पतली सिलाई लगानी होती है, ज़्यादा चौड़ी नहीं। थोड़ा और पतला कर देंगे। ये देखिए हमने पट्टी की दोनों साइड जो है मशीन के लगभग एक पैर का इतना कपड़ा छोड़ा है, क्योंकि इतनी ही चौड़ी हमें सिलाई लगानी है। अब हम इस तरह से पट्टी को रखेंगे और एक निशान लगाएंगे यहाँ पर चौक से, जहाँ पर गले का कोना आ रहा है, इस तरह से निशान लगाएंगे। अब हम पट्टी को जितनी भी चौड़ाई है हमारी पट्टी की उतना ही, लगभग उतना ही कपड़ा लेके हम इस तरह से मोड़ेंगे और जहाँ हमने निशान लगाया था वहाँ से हम तिरछी सिलाई लगाएंगे। पक्की करके सिलाई लगाते हैं, पक्की करके सिलाई लगाएंगे। ये देखिए ऐसे।
ये ध्यान रखना है हमें, जितनी हमारी पट्टी की चौड़ाई है उतना ही चौड़ा हमें कोना बनाना है। तो ये देखिए इस तरह से ये एक तरफ का कोना बन गया है। अब हम दूसरी तरफ का ऐसे ही बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से हम इसको रखेंगे, नापेंगे। ये हमारा इधर का कोना हो गया और अब हम उधर चौक से निशान लगा लेंगे। उधर का कोना भी हम इसी तरह से बना लेंगे जैसे हमने इस साइड का बनाया है। सिलाई के लिए उतना ही कपड़ा लेंगे एक्स्ट्रा जितनी हमारी पट्टी की चौड़ाई है। ऐसे ही हम लेस का भी कोना बनाकर लेस भी लगा सकते हैं चौकोर गले में, सेम इसी तरह से। तो ये देखिए ये हमारे चौकोर गले की जो पट्टी है वो बिल्कुल तैयार हो चुकी है। ये देखिए इस तरह से हम इसको लगाएंगे। तो लगाने के लिए हम क्या करते हैं, सूट को उल्टा करते हैं, क्योंकि ये पलट कर सीधी तरफ आएगी। तो सूट को हम उल्टा कर लेंगे और उल्टे सूट पर पट्टी रखेंगे हम सीधी। सूट उल्टा और पट्टी सीधी। उससे पहले हम ये कोने काट देते हैं। सिलाई के बाद बस थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हैं, बाकी जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम काट देते हैं। अब ये देखिए इस तरह से हमने उल्टे सूट पर सीधी पट्टी रखी है, यानी सूट का उल्टा हिस्सा भी हमारी तरफ और पट्टी का उल्टा हिस्सा भी हमारी तरफ होना चाहिए। और इस तरह से हम मशीन के एक पैर की सिलाई लगाते चले जाएंगे, क्योंकि हमने पट्टी के बाद उसमें इतना ही कपड़ा छोड़ा था जितना हम सिलाई में ले रहे हैं। इस तरह से कोने पर आकर आगे की तरफ मशीन चलाएंगे और ऐसे ही हम पूरे गले में सिलाई लगाते चले जाते हैं। ये देखिए ऐसे ही जब हमें लेस लगानी होती है तब हम पहले chakor gala बुकरम का बनाते हैं, उसके बाद हम लेस सीधी तरफ से लगाते हैं डायरेक्टली। लेकिन पट्टी वाले गले में हम बुकरम की हमें कोई ज़रूरत नहीं है ऐसी, हम डायरेक्टली पट्टी पे भी बना सकते हैं गला। तो ये देखिए हमने सिलाई लगा ली है, सीधी तरफ से इस तरह से नज़र आ रही है ये सिलाई। अब हम जो कोने हैं हमारे, यहाँ पर हम कट लगा लेते हैं। हल्का ही कट लगाएंगे, ज़्यादा सिलाई से बाहर तक नहीं ले जाना है कट। अब हम इस पट्टी को सीधी तरफ पलट देंगे। ये देखिए ऐसे। अब बिल्कुल गले की किनारी पर सिलाई लगा लेंगे, इस तरह से लगाएंगे सिलाई। मर्ज़ी है हमारी, हम चाहें तो एक पैर की भी सिलाई लगा सकते हैं या फिर हम गले की किनारी पर भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से हम पूरे गले में सिलाई लगाते चले जाएंगे। ये देखिए हमने गले की किनारी पर सिलाई लगा ली है। एक्स्ट्रा पट्टी जो है उसको हम काट कर निकाल देंगे। और अब हम सिलाई लगाएंगे इधर से ये कपड़ा मोड़कर। पट्टी की दूसरी तरफ जो कपड़ा था, एक तरफ का कपड़ा तो हमारा सिल गया गले में, दूसरी तरफ जो कपड़ा था उसको इस तरह से मोड़कर हम सिलाई लगा देंगे।
पक्की ही सिलाई लगाते हैं, ये कच्ची सिलाई नहीं लगाते हैं हम। कोने पर आकर इस तरह से हम गले के कोने पर मोड़ देंगे। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि सिलाई से रिलेटेड कोई भी वीडियो आप मिस ना कर पाएँ। ये देखिए, ऐसे हम पूरे गले में हम सिलाई लगाते चले जाएंगे इस तरह से ही। यहाँ पर मोड़ देंगे हम कपड़े को। और ये देखिए, हमारा चौकोर गला बनकर बिल्कुल तैयार है। बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारा ये गला बन चुका है। I hope आपको मेरी ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.